गुड मॉर्निंग गाइस, आज है 1 दिसंबर 2019। 1 दिसंबर 2019 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाल ही में भारत में एक्सेलेरेटर लैब का शुभारंभ किसने किया? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यूएनडीपी। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने नई दिल्ली भारत में एक्सेलेरेटर लैब का शुभारंभ किया। इस लैब के साथ भारत उन 60 वैश्विक लोगों में से एक होगा जो जलवायु परिवर्तन और सामाजिक असमानता दोनों से निपटने में मदद करने वाले अभिनव समाधानों का परीक्षण, खोज और प्रयास करेगा। चलिए अब आपको ये, ये शुभारंभ दिल्ली में हुआ। चलिए दिल्ली के बारे में आते हैं। दिल्ली का गठन सन 1911 को हुआ था। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं श्री अरविंद केजरीवाल, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। उपराज्यपाल हैं श्री अनिल बैजल जी। फर्स्ट सीएम है चौधरी ब्रह्म प्रकाश। फर्स्ट उपराज्यपाल थे Adityanath Jha. First lady CM Sushma Swaraj. Lok Sabha seat 7, total district है 11। इंदिरा गांधी नेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो busiest in the South Asia. Largest public transportation in India Delhi में ही है। World's tallest, tallest brick minaret Qutub Minar. Main river है यमुना। दिल्ली से सटे हुए राज्य के बारे में आते हैं। हरियाणा 3 साइड से घिरा हुआ है तथा उत्तर प्रदेश ईस्ट से। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं दिल्ली। ये मैप में दिल्ली। अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। हाल ही में पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट इंडिया पुरस्कार किसने जीता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी एनडीटीवी। निजी समाचार चैनल एनडीटीवी ने पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रेस संस्थान भारत पुरस्कार जीता है। इस पुरस्कार ने कठुआ बलात्कार और हत्या के मामले की जांच की साजिश को उजागर, उजागर करने के लिए जीता है। यह राजनीतिक स्पेक्ट्रम में एक राजनीतिक पाखंड का एक मजबूत पर्दाफाश था। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। जम्मू और कश्मीर सरकार ने किस वर्ष तक जम्मू और श्रीनगर के लिए मेट्रो परियोजना शुरू करने का निर्णय लिया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2024। जम्मू और कश्मीर सरकार ने जम्मू और श्रीनगर के लिए मेट्रो परियोजना पर परिचालन शुरू करने की सीमा के रूप में सितंबर 2024 तय किया है। 28 नवंबर 2019 को उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू ने जम्मू और श्रीनगर के लिए प्रस्तावित मास रैपिड ट्रांजिट सिस्टम और लाइट रेल परियोजनाओं की समीक्षा के लिए एक बैठक की अध्यक्षता की। इस परियोजना की अनुमानित लागत 9,590 करोड़ रुपये है।
चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। हाल ही में 2019 विश्व पवन ऊर्जा सम्मेलन का आयोजन किसने किया? इसका सही आंसर है option number A, World Wind Energy Association. World Wind Energy Association W W E A ने ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में अट्ठारहवें विश्व पवन ऊर्जा सम्मेलन और प्रदर्शनी का आयोजन किया। यह सम्मेलन 25 से 27 नवंबर 2019 तक आयोजित किया गया। चलिए ये अब आपको ब्राज़ील के बारे में आते हैं। ब्राज़ील की कैपिटल है ब्राज़ीलिया, प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सोनारो, करेंसी है रियाल, नेशनल है सात सितंबर, बिगेस्ट लेक है लगाओ डास पोटोस, हाईएस्ट माउंटेन है पिकोडा नेबलिना। नेशनल गेम की बात करें तो कैपोरिया, एनिमल है मकाओ, फ्लावर है कॉर्सिक ऑर्किड, पार्लियामेंट नेम है नेशनल कांग्रेस। ब्राज़ील की बात करें तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉफ़ी, ये पाँचवें नंबर का लार्जेस्ट कंट्री है। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं ब्राज़ील, ये मैप में ब्राज़ील। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार किसने जीता है? इसका सही आंसर है option number A, Akkitham Achuthan Namboothiri. Malayalam कवि अक्किथम अच्युतन नंबूदरी को पचपनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में चुना गया है। तिरानवे साल के बुजुर्ग को मलयालम कविता में आधुनिकता लाने के लिए माना जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करें तो यह भारत का सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना 1961 में की गई थी। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये मलयालम कवि नंबूदरी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। पाकिस्तान सेना के प्रमुख का क्या नाम है जिनके कार्यकाल विस्तार की अधिसूचना को पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट द्वारा निलंबित कर दिया गया है? इसका सही आंसर है option number D, Qamar Javed Bajwa. चलिए चलते आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं कमर जावेद बाजवा। चलिए पाकिस्तान के थे, चलिए आपको पाकिस्तान के बारे में बताते हैं। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद, प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी, प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। First PM Liaquat Ali, currency है Pakistani rupee, national independence day चौदह अगस्त, बिगेस्ट लेक है मानचार। नेशनल गेम की बात करें तो हॉकी, एनिमल है मार्कचोर, बर्ड है चुकार, फ्लावर है जैस्मिन, पार्लियामेंट नेम है नेशनल असेंबली। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं, ये है मैप में पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक लगाया? इसका सही answer option number B, David Warner. हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई टेस्ट बल्लेबाज डेविड वार्नर ने टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक लाया। इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ 335 रन बनाए। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये है डेविड वार्नर।
चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। हाल ही में रेड चीफ के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? इसका सही आंसर है option number B Vicky Kaushal. हाल ही में रेड चीफ के ब्रांड एम्बेसडर विकी कौशल को बनाया गया है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं विकी कौशल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। एक्सरसाइज सूर्य किरण एक्स आई वी किन देशों के बीच आयोजित किया जाएगा? इसका सही आंसर है option number D India and Nepal. Bharat और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण एक्स आई वी तीन से सोलह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से नेपाल के रूपंदेही जिले के सलजंडी में आयोजित किया जाएगा। चलिए अब आपको नेपाल के बारे में बताते हैं। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, प्रेसिडेंट है विद्यादेवी भंडारी, प्राइम मिनिस्टर है के पी शर्मा ओली। करेंसी की बात करें तो नेपाली रुपी। नेशनल डे उनतीस मई, बिगेस्ट लेक है Tilicho lake. Highest mountain Mount Everest जिसकी ऊंचाई आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है। नेशनल गेम की बात करें तो डांडी बियो, एनिमल है काओ, बर्ड है हिमालयन मोनल, फ्लावर है लाली गुरास, पार्लियामेंट नेम है नेशनल पंचायत। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं। ये मैप में Nepal. Question number ten, Brad Gobright जिनका हाल ही में निधन हुआ हो गया है वे कौन थे? इसका सही आंसर है option number B rock climber. Brad Gobright जिनका हाल ही में निधन हो गया है वे एक रॉक क्लाइंबर थे। मैक्सिको में एक पहाड़ से गिरने के बाद अमेरिकी रॉक पर्वतारोही ब्रैड गोबोराइट का हाल ही में निधन हो गया। वह मात्र इकतीस साल के थे। वह एल पोर्टो चिको मांट्री में एल टोरो पर्वत पर एल सेंड्रो लोमिनोसो के रूप में जाने जाने वाला लगभग एक किन्नर चेहरे पर गिर गया है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये ब्रैड गोबराइट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। हाल ही में एम एफ आई पैनल के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर है option number D H R Khan. R B I के पूर्व deputy governor H R Khan को माइक्रो क्रेडिट में कोड फॉर रिस्पॉन्सिबल लीडिंग की स्टीयरिंग कमेटी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। सी आर एल बैंकों, N B F C, M I F O और एन बी एफ सी जैसे विविध संस्थाओं को बनाने वाले माइक्रो क्रेडिट उद्योग के लिए एक स्वनियामक कदम है जो ग्राहक सुरक्षा के मानकों का पालन करता है। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं। ये आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं, ये है एच आर खान। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। हाल ही में आरबीआई ने किस बैंक पर 1.50 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? इसका सही आंसर है option number C corporation bank.
भारतीय रिजर्व बैंक ने आरबीआई द्वारा जारी निर्देशों के कुछ प्रावधानों के अनुपालन के लिए कॉरपोरेशन बैंक पर 1.50 करोड़ रुपए का मौद्रिक जुर्माना लगाया है। बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा छियालीस फोर और इक्यावन वन के साथ पढ़ी गई धारा सैंतालीस ए के सी के प्रावधानों के तहत आरबीआई में निहित शक्तियों के प्रयोग में जुर्माना लगाया गया है। चलिए चलिए कॉरपोरेशन बैंक के बारे में आते हैं। कॉरपोरेशन बैंक के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं पीवी भारती। इसका मुख्यालय मंगलोर में है। चलिए अब आपको आरबीआई के बारे में आते हैं। आरबीआई का गठन 1935 को हुआ था, एक अप्रैल 1935 को। हेडक्वार्टर मुंबई, प्रेसिडेंट GOVERNOR श्री शक्तिकांत दास, जो कि आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट GOVERNOR है sir Osborne I Smith, first Indian GOVERNOR C D Deshmukh, first Indian lady GOVERNOR K J Udeshi. लोगों की बात करें तो panther and emblem palm tree है इसके लोगों में। इसका राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। आरबीआई एक रुपये के नोट्स को छोड़कर सारे नोट्स इशू करता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इंडिया। 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप इंडिया में आयोजित किया जाएगा या इंडिया में भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में और राउरकेला में बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में 13 से 29 जनवरी 2023 तक आयोजित किया जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। हाल ही में सबसे तेज 7000 टेस्ट रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बना है? इसका सही आंसर है option number C, Steve Smith. हाल ही में सबसे तेज 7000 टेस्ट रन बनाने वाले क्रिकेटर बने हैं ऑस्ट्रेलियाई के टेस्ट बल्लेबाज स्टीव स्मिथ। हैमंड ने 131 पारियों में यह मुकाम हासिल किया था, जबकि 9 साल पहले अपना पहला टेस्ट कैरियर शुरू शुरू करने वाले स्मिथ ने मात्र 126 पारियों में यह मुकाम हासिल कर लिया। भारत के वीरेंद्र सहवाग एक पारियों में 7000 रन बनाने वाले तीसरे सबसे तेज टेस्ट बैट्समैन हैं। चलिए आपको इमेज में दिखाते हैं, ये है स्टीव स्मिथ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। हाल ही में किस फिल्म ने I F F I दो हज़ार उन्नीस में गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है? इसका सही आंसर है option number D, Particles. Goa में 28 नवंबर 2019 को संपन्न हुए पचासवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में ब्लेज हैरिसन द्वारा निर्देशित और एस्ले फियालोन द्वारा निर्मित पार्टिकल्स फिल्म ने प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। गोल्डन पीकॉक अवार्ड के तहत चालीस रुपये की नगद राशि समान रूप निर्देशक और निर्माता में समान रूप से वितरित की जाएगी और गोल्डन पीकॉक ट्रॉफी एवं एक प्रशस्त पत्र प्रदान किया जाएगा। पार्टिकल्स फिल्म महत्वाकांक्षी या फिल्म किशोरावस्था के रहस्यों को समेटे हुए है। चलिए चलते हैं आज के चलिए पहले आपको गोवा के बारे में आते हैं। गोवा का गठन 30 मई उन्नीस सौ सतासी को हुआ था। चीफ मिनिस्टर है श्री प्रमोद सावंत, GOVERNOR है सत्यपाल मलिक, कैपिटल है पणजी, फर्स्ट सीएम है दयानंद भदोनकर, फर्स्ट GOVERNOR गोपाल सिंह, लोकसभा सीट दो, राज्यसभा सीट एक, टोटल डिस्ट्रिक्ट है दो। गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को मनाया जाता है। स्टेट बर्ड है येलो थ्रोटेड बुलबुल। मेन डांस है मांडो कुंभी, रिवर है मांडवी, डैम है Salaulim, Bhagwan Mahavir sanctuary and Mollem national park Goa में ही है। गोवा से सटे राज्य के बारे में आते हैं। नॉर्थ में है महाराष्ट्र, ईस्ट एंड साउथ में कर्नाटका, वेस्ट में है अराबियन सी। चलिए आपको मैप में दिखाते हैं गोवा। यह मैप में गोवा। चलते हैं आज के स्टैटिक जी के क्वेश्चन की तरफ। बोरलाग पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? इसका सही आंसर है option number B agriculture. Borlaug पुरस्कार कृषि के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। चलिए चलते हैं आज के आंसर ऑफ यस्टरडे क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री पद के रूप में किसने शपथ ली थी? इसका सही आंसर था option number A Uddhav Thackeray. चलते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की तरफ। किस देश के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे हाल ही में तीन दिवसीय दौरे पर भारत पहुंचे हैं? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ऐसे ही Daily Current Affairs के वीडियो के लिए आप अपने चैनल pk smart study को सब्सक्राइब करें और pdf के लिए हमारे Telegram channel pk smart study को ज्वाइन करें। Thank you.